हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Akbar Sir. एक बार फिर आप सभी का स्वागत है इस Beginner English Academy में। आज के इस वीडियो में हम लोग लूसेंट बुक के एक नए चैप्टर जिसका नाम है वर्ब फॉर्म, आप यहाँ देख सकते हैं वर्ब फॉर्म, जिसका हिंदी अर्थ होता है क्रिया का रूप, इसके बारे में हम लोग आज जानेंगे। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं बताना चाहूँगा कि हमने इसके पहले वाले वीडियो में कुछ पॉइंट्स को टच किए थे। जैसे आप देख सकते हैं ये सारे पॉइंट्स को हमने इसके पहले वाले वीडियो में हम पढ़ लिए थे। आज का जो हमारा वीडियो बनने वाला है वह आपका होगा रूल सिक्स से, यानी कि यहाँ से हम लोग आज के इस पॉइंट्स को जानेंगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से कहना चाहूँगा कि जिन लोगों ने इसके पहले वाले वीडियो को नहीं देखा है तो आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा करके Part - 1 और Part - 2 के लिंक को टच करके डायरेक्ट उस वीडियो को देख सकते हैं। और यदि आप उस वीडियो को देख लेते हैं तो जो हमारा आज का वीडियो है, इस वीडियो में आपको कहीं से भी कोई प्रॉब्लम नहीं क्रिएट होगा। हाँ, ये बात है कि इसके पहले वाले वीडियो को देखने से इस वाले वीडियो में आपको बहुत हेल्प मिलेगी, इस बात का भी ख्याल करें। तो चलते हम लोग रूल सिक्स पर। रूल सिक्स में लिखा हुआ है कुछ ऐसे वर्ब्स हैं जिनके अंत में डी रहता है, ठीक है, जैसे बेंड हो गया, स्पेंड हो गया, बिल्ड हो गया, सेंड हो गया, तथा डी को टी में बदलकर we to तथा v3 बनाया जाता है। यानी कि इस वाले वर्ब का अगर we to और v3 में चेंज करना होगा तो जितना भी डी का प्रयोग किया गया है उनको क्या करना होगा, बस उसके स्थान पर टी आपको जोड़ देना है, डी को हटा करके। जैसे बेंड का होता है बेंड और इसका v3 होता है बेंड, यानी we one का मतलब होता है प्रेजेंट फॉर्म, ये आपका पास्ट फॉर्म हो गया, और v3 को हम लोग बोलते हैं पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म। बेंड का हिंदी क्या होता है, झुकना, स्पेंड मतलब बिताना, बिल्ड का मतलब होता है निर्माण करना, सेंड का मतलब होता है भेजना। तो आप देख सकते हैं स्पेंड का स्पेंट स्पेंट, बिल्ड का बिल्ट बिल्ड और सेंड का सेंट सेंट, ये आपका दिया हुआ है, ठीक है। रूल सेवन में बढ़ने से पहले एक बात आपको हिंट कर दे, यहाँ लिखा हुआ कि कुछ वर्ब के साथ उपरोक्त नियम लागू नहीं होते, इसका भी ख्याल करेंगे, क्योंकि यह कहने का मतलब है कि ये केवल स्पेशली इसी रूल के लिए नहीं है। क्योंकि पहले से इन्फॉर्म कर दें कि हम लोग we to और v3 में बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करते हैं। किसी भी टेंस को लेकर के जहां we to और v3 की बात होती है ना, तो हम लोग डी और ई डी लगा करके काम चला देते हैं। तो उसमें क्या होती है कि कभी-कभी, आ, मतलब कि गलत होने का भी संभावना रहती है। तो उससे बेहतर क्या है कि आपके पास केवल दो ऑप्शन है, या तो रूल्स को पढ़ करके main verb का जो we to और जो v3 फॉर्म होगा उसको कुछ हद तक कंट्रोल कर लें, यानी कि रूल को पढ़ने से ऐसा भी नहीं है कि main verb के सारे पॉइंट्स के जितने भी मेन वर्ब्स होता है उनके सारे वर्ब टू और वर्ब थ्री को आप चेंज कर सकते हैं रूल के माध्यम से, तो ऐसा भी नहीं है। इस बात को ख्याल कीजिएगा, कुछ हद तक हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं। और इनको पढ़ने के बाद भी अगर आप चाहते हैं कि वर्ब का दूसरा और तीसरा फॉर्म हम ठीक कर लें तो बिना लर्न किए जो है ना ये आपका वर्ब कंप्लीट नहीं होने वाला है, बल्कि रूल के माध्यम से कुछ हद तक हम लोग main verb को कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है, ताकि कहीं भी किसी प्रकार की त्रुटि ना हो। नेक्स्ट रूल सेवन में कुछ ऐसे वर्ब्स हैं जिनके लास्ट में डी और टी रहता है तथा इसके पहले double same vowel. Double same vowel का मतलब होता है कि जैसे कि एक जैसा, यहाँ लिखा हुआ है जैसे आपका डबल ई है, डबल ई है, डबल ओ है, फिर ई है, आप इसको देख सकते हो। तो कुछ ऐसे वर्ब्स हैं जिनके लास्ट में डी और टी रहता है तथा इसके पहले डबल सेम वॉवेल का प्रयोग होता है। तो ऐसी स्थिति में एक वॉवेल को हटा करके we to और we three बनाया जाता है। जैसे यहाँ लिखा हुआ कि ब्लीड, ब्लीड का मतलब होता है खून बहाना। ब्लीड को यहाँ दिख रहा है कि ब्लीड को ब्लेड किया गया है, इसका we three भी ब्लेड किया गया है। उसी प्रकार आपका फीड मतलब होता है खिलाना, फीड को फेड किया गया है, इसका we three में भी क्या किया गया है, फेड किया गया है। शूट का मतलब होता है गोली मारना, शूट का शॉट किया गया है, यहाँ भी we three में शॉट किया गया है। ब्रीड का मतलब होता है प्रजनन करना, यहाँ ब्रीड को ब्रेड किया गया है, यहाँ भी ब्रेड किया गया है। मीट का मतलब होता है मिलना, यहाँ मीट का we to met है और मीट का we three जो है आपका मेट है। आप देख सकते हैं we to और we three दोनों एक समान है, ठीक है। और यहाँ एक लीड है, यहाँ भी क्या है ना कि यहाँ भी दो वॉवेल है, यहाँ आप देख सकते हो। तो दो वॉवेल थोड़ा सा डिफरेंट है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि हम लोग रूल पढ़ेंगे तो हमेशा रूल पर ही पूरा निर्भर रहना है, रूल कभी-कभी काम नहीं भी करेगा। हाँ, जो एक्सेप्शंस होगा आपके सामने दिख जाएंगे। तो लीड का मतलब होता है नेतृत्व करना। इस रूल के हिसाब से क्या है ना, आप देख सकते हैं कि रूल के हिसाब से तो ये आपका डिफरेंट हो जा रहा है, क्योंकि सब में क्या है कि डबल सेम वॉवेल है, इसमें डबल तो वॉवेल है बट सेम नहीं है, फिर भी क्या किया है, एक वॉवेल को हटा करके लेट को लेट किया गया है और फिर लेट। इस बात को ख्याल कीजिएगा, ठीक है। यानी कि सारा का सारा आपका रूल पर नहीं रहेगा, रूल को बस पढ़ेंगे, समझेंगे और जहाँ जहाँ रूल का प्रयोग हो, काम करे तो वहाँ उसका हम लोग यूज करेंगे। और ऐसा भी नहीं है ना कि रूल पढ़ने के बाद हम सारे वर्ब को हल ही कर लेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। बस रूल जो है, रूल से थोड़ा सा आपको हेल्प मिलती है, लेकिन ले दे करके आपको सारे मेन वर्ब्स को याद ही करना पड़ेगा। इस बात को ख्याल कीजिएगा। मैं इस चीज़ को बार बार मैं बोल रहा हूँ, क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि मुझे पता है अगर आपको अच्छे तरीके से नहीं बताया जाएगा तो आप हमेशा सस्पेंस में रहेंगे कि हम लोग इतने सारे पढ़ने के बाद ये सारे वर्ब हम लोग का कंफर्म नहीं हो पा रहा है कि we to और we three कैसे चेंज होगा। इसलिए मैं बार बार कह रहा हूँ कि जितना हो सके आप डेली 10-20 मीनिंग जो है एक रूटीन के माध्यम से उसको याद करेंगे तो आने वाले एक से डेढ़ महीना में आपका पूरा का पूरा वर्ब जो होगा कंफर्म हो जाएगा। क्योंकि main verb एक ऐसा पार्ट है सेंटेंस का जो कभी आपको पीछा नहीं छोड़ने वाला है। बिना वर्ब का कोई सेंटेंस खड़ा ही नहीं होता है। अगर सेंटेंस को सही करना होगा तो main verb के सारे फॉर्म को जरूर जाने और जितना जल्दी हो सके उसको याद कर ले, ताकि आपकी पढ़ाई में कहीं से कोई भी दिक्कत ना रहे। नेक्स्ट यहाँ देखिएगा, कुछ ऐसे वर्ब हैं जिनके लास्ट में डी या टी रहता है तथा उनका V2 और V3 form V1 के समान होता है। यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर लास्ट में क्या है, डी या टी। हालांकि यहाँ सब के सब टी दिया हुआ है, कहीं कहीं डी वाला भी हो सकता है। तो अगर डी या टी दिखाई देगा तो इसका V2 और V3 क्या होगा आपका, एक समान रहेगा। जैसे जैसे हिट का मतलब होता है मारना, तो हिट का V1, V2 और V3 एक जैसा है। नेक्स्ट आपका है पुट, पुट मतलब रखना, इसका भी V2 और V3 एक जैसा है। कट मतलब काटना होता है, इसका भी V2 और V3 एक जैसा है। कोस्ट का मतलब होता है मूल्य लगाना, इसका भी V2 और V3 एक जैसा है। शट का मतलब होता है बंद करना, इसका भी V2 और V3 एक जैसा है। नेक्स्ट हमारा है हॉट, हॉट का मतलब होता है चोट पहुंचाना, इसका भी V2 और V3 एक जैसा है। उसके बाद नेक्स्ट आपका है वेट, इसका भी V2 और V3 जो है एक जैसा, आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। लेकिन हाँ, अभी देखिए, अभी इसके पहले हम लोग क्या पढ़े थे कि अगर किसी वर्ब के अंत में टी रहता है या कोई भी कॉन्सोनेंट रहता है तो इसके पहले अगर सिंगल वॉवेल दिखाई देगा तो इसका V2 में क्या करेंगे हम लोग, रिपीट करके तब ईडी लगाते हैं। उसी प्रकार पी के पहले एक वॉवेल आपका है, तो खैर पी तो अलग हो जा रहा है, लेकिन अगर डी और टी की बात करेंगे तो ये वाला हिट देख रहे हैं ना, HIT, और यहाँ देख सकते हैं आप PAT, लगभग दोनों जो है एक जैसा है, दोनों के अंत में टी आ रहा है, उसके पहले एक वॉवेल है, तो इस वाले वर्ब का V2 में क्या है, लास्ट वाले को रिपीट करके ईडी जोड़ा गया है और V3 में भी वही किया गया है, बट इस वाले का जो हिट का है डबल टी नहीं किया गया है। अंतर आ गया ना, आप यहाँ देख सकते हैं। तो रूल्स है, कभी कुछ कहेगा कभी कुछ कहेगा, इस बात को ख्याल कीजिएगा। ऐसा नहीं है कि रूल हमने पढ़ा दिया तो एकदम सत्य हो गया कि नहीं अब जो पढ़ा दिया Akbar Sir अब यही रहेगा तो यही रहेगा, ऐसा भी नहीं है, ठीक है। इसको एकदम ख्याल करना होगा, भूल से भी गलती मत कीजिएगा। रूल्स को पढ़िए, जानिए, जहाँ रूल काम करे रूल का प्रयोग कीजिएगा, जहाँ रूल काम नहीं करे तो वहाँ लर्न ही कर लेना होगा, उसी में हम लोग की भलाई है, ठीक है। चलिए ये हमारा हो गया। एक और है वेट, वेट का मतलब होता है गीला करना। वेट का V2 और V3 क्या होगा आपका, सेम होगा।
ठीक, आगे चलते हैं। यहाँ लिखा हुआ बी, ये पॉइंट बी है, पॉइंट बी। इसके पहले हम लोग क्या पढ़े थे, पॉइंट ए था। तो ए और बी में अंतर है। बी में क्या बोल रहा है, बी में बोल रहा है कि भी, सॉरी, बी में क्या बोल रहा है कि वर्ब के प्रेजेंट फॉर्म, प्रेजेंट फॉर्म का मतलब वी वन हम लोग जानते हैं पहले से ही, से प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म यानी कि वी फोर, वी वन से वी फोर में बदलने का नियम अर्थात आई एन जी जोड़ने का नियम, यानी कि वी वन से अगर वी फोर में चेंज करते हैं तो हम लोग क्या करते हैं कि आई एन जी का प्रयोग करते हैं। और इसके पहले वाले में क्या था, वर्ब के प्रेजेंट फॉर्म अर्थात वी वन से पास्ट फॉर्म यानी कि we to तथा पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म यानी v3 बदलने का नियम। यानी इस वाले पॉइंट्स में वी वन को we to और v3 में चेंज किया गया था वी वन से, और इस वाले में क्या है कि वी वन से आपको वी फोर में चेंज करने का विधि जो है इसमें बताया जाएगा। चलिए रूल वन, रूल वन में है कुछ ऐसे वर्ब है जिनके लास्ट में ई रहता है तथा ई के पहले कॉन्सोनेंट हो तो ई को हटा करके I N G जोड़कर प्रेजेंट पार्टिसिपल यानी वी फोर बनाया जाता है। तो हम सबको पता है कि जब भी किसी main verb को वी फोर में चेंज करना होगा तो अंत वाले ई को हटा देना है। जैसे एराइज का मतलब होता है उठना, हमने ई को हटा दिया, बन गया आपका एराइजिंग। नेक्स्ट एबिट का मतलब होता है पालन करना, यहाँ भी ई को हटा करके एबिडिंग कर दिया गया है, एबिडिंग या एबाइडिंग भी कह सकते हैं, एबाइड को एबाइडिंग कर दिया गया है। नेक्स्ट आपका है चार्ज। चार्ज का मतलब कई सारे होते हैं, ऐसे चार्ज का हिंदी हो, होता है अर्थ कि दाम लगाना, तो ई को हटा करके किया गया है चार्जिंग। ड्राइव का मतलब होता है चलाना, उसको ई हटा करके ड्राइविंग किया गया है। गिव मतलब देना, ई को हटा करके गिविंग किया गया है। सेव मतलब बचाना होता है, सेव में भी ई को हटा करके सेविंग किया गया है। ठीक है, यहाँ पर अवेक का मतलब होता है जगना या जगाना, यहाँ पर भी क्या अवेकिंग किया गया ई को हटा करके। टेक मतलब लेना, उसी प्रकार किया गया टेकिंग। चूज मतलब चुनना, मतलब चूजिंग कहा गया है। और नेक्स्ट आप दिया गया फॉर सेक है, राइट है, साइन है, इन सबको बदल दिया गया, इस चीज़ को आप देख सकते हो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं हम लोग रूल टू पर। रूल टू, रूल टू में है कि सामान्यतः वर्ब के प्रेजेंट फॉर्म अर्थात वी वन में I N G जोड़कर प्रेजेंट पार्टिसिपल यानी वी फोर बनाया जाता है। अब यहाँ पर क्या था इसके पहले वाले में, इसके पहले वाले में था कि जब भी वी वन से वी फोर में चेंज करेंगे तो ई को हटाएंगे, जबकि इस वाले में क्या होता है ना, सामान्यतः मतलब क्या, हालांकि इस रूल को पहले होना चाहिए था लेकिन दिया रूल टू में।
तो इसमें क्या है कि हम लोग किसी भी main verb को अगर चेंज करते हैं प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म में यानी V4 में, तो डायरेक्ट क्या करते हैं कि आईएनजी का प्रयोग कर देते हैं, तो हमारा V4 बन जाता है। लेकिन कहीं कहीं पर क्या होता है ना कि आईएनजी लगाते समय इस बात को भी ध्यान देना है कि अंत में ई है कि नहीं। अगर ई होगा तो आप लगा सकते हैं आईएनजी, अगर ई नहीं होगा तो डायरेक्ट आप लगा सकते हैं आईएनजी। यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस वाले में आप ही ई हटा करके लगाए आईएनजी, और इस वाले में तो ई है ही नहीं, डायरेक्ट इसी में क्या करना होगा, आईएनजी का प्रयोग कर देना होगा। तो आस्क मतलब पता ही होगा, इसका हिंदी अर्थ होता है पूछना, आस्किंग किया गया है। बाइंड का मतलब बांधना होता है, यहाँ बाइंडिंग किया गया है। बियर का मतलब भी होता है जन्म देना, यहाँ पर बियरिंग किया गया है। और ब्रेक का मतलब होता है तोड़ना, यहाँ किया गया है ब्रेकिंग। ठीक है, ये हमारा कंप्लीट हो गया ये पेज। और अब चलते हैं हम लोग इस वाले पॉइंट पर। यहाँ लिखा है रूल 3 में, कुछ ऐसे वर्ब्स हैं जिनके लास्ट में कॉन्सोनेंट रहता है तथा कॉन्सोनेंट के पहले वॉवेल रहता है, तो आईएनजी जोड़ते समय अंतिम कॉन्सोनेंट को डबल हो जाता है। ठीक है, जैसे हम देख सकते हैं बीट का मतलब होता है शर्त लगाना, तो जो आपका बीट है ना, आपका अंत में क्या आपका टी है, तो टी क्या कॉन्सोनेंट है, उसके पहले एक वॉवेल है, तो क्या किया गया है, जब इसमें हमको लगाना होगा आईएनजी तो टी वाले को डबल टी करके, मतलब जो कॉन्सोनेंट रहेगा अंत में, तो टी वालों क्या करेंगे डबल टी करके, तब क्या करेंगे हम लोग आईएनजी का प्रयोग करेंगे। ठीक है, उसी प्रकार आपका लिखा है बिगिन, तो बिगिन क्या करेंगे, आपका ये वॉवेल दिया हुआ है तो यहाँ पर क्या होगा, बिगिनिंग हो जाएगा। इसका हिंदी अर्थ होता है शुरुआत करना या शुरू होना। उसी प्रकार ड्रॉप है, पी के पहले आपका वॉवेल है तो पी को डबल किया गया है, फिर आईएनजी लगाया गया है ड्रॉपिंग। नेक्स्ट आपका है स्विम, स्विम का मतलब होता है तैरना, एम के पहले आई है इसलिए एम को भी डबल किया गया है और लगा दिया गया है आपका आईएनजी। ठीक है, नेक्स्ट है आपका डिम, डिम का मतलब होता है धुंधला होना, अस्पष्ट होना, यहाँ पर डिमिंग किया गया है। हिट का मतलब मारना होता है, हिट का हिटिंग किया गया है। पुट का मतलब होता है रखना, पुट का पुटिंग किया गया है। शट का मतलब होता है बंद करना, शट का शटिंग किया गया है। उसी प्रकार आपका बिगेट है, बिगेट का मतलब होता है पालन करना, इसका भी बिगेटिंग किया गया है। नेक्स्ट आपका है बीड, बीड का मतलब होता है बोली लगाना, इसका भी बीडिंग किया गया है। रन का होता है दौड़ना, रनिंग किया गया है। डिग का मतलब होता है खोदना, गड्ढा खोदना, ठीक है, समझ रहे हैं ना, गड्ढा खोदना, तो डिग को भी किया गया है डिगिंग। गेट मतलब होता है पाना, गेट का किया गया गेटिंग। नाइट का मतलब होता है बुनना, नाइट को नाइटिंग किया गया है। स्टॉप का मतलब होता है रोकना, स्टॉप का स्टॉपिंग किया गया है। आप इसको देख सकते हैं।
और नेक्स्ट हमारा यहाँ पर है, कुछ ऐसे वर्ब है जिनके लास्ट में आई ई रहता है तथा उनमें I N G जोड़ते समय आई ई के जगह पर वाई लिखा जाता है। यानी कि जो एल आई ई है, ऐसे लाई का मतलब होता है झूठ बोलना, या झूठ भी कह सकते हो। अगर नाउन के सेंस में रहेगा तो वो झूठ होगा और वर्ब के लिए क्या होगा, झूठ बोलना। तो ये आई ई है ना आपका, तो सीधे हम लोग क्या करेंगे, जब इसमें I N G प्रयोग करना होगा तो सीधे हम लोग आई ई को हटा करके इसके स्थान पर वाई को लिख देंगे। उसके बाद क्या करेंगे, हम लोग I N G लगा देंगे। तब क्या होगा, इस वाले का प्रेजेंट फॉर्म जो है, प्रेजेंट पार्टिसिपल जो फॉर्म है जिसे हम लोग V4 कहते हैं, वो आपका बन जाएगा। नेक्स्ट आपका टाई है। टाई का मतलब होता है बांधना। टाई में भी वही काम किया गया है कि आई ई को हटा करके वाई किया गया है और फिर I N G जोड़ा गया है। उसी प्रकार डाई का मतलब होता है मरना, और डाई में भी क्या किया गया है कि आई ई को हटा करके वाई लिखा गया है यहाँ पर, और फिर इसमें I N G लगा करके इसको V4 में चेंज किया गया है। V4 का मतलब प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म। चलिए, और अंत में लिखा हुआ है कि उपरोक्त तथ्यों को कंठाग्र करें, तदुपरांत दिए गए कुछ महत्वपूर्ण verb forms स्मरण में रखें। यानी कि ऊपर जितना भी हम लोगों ने पढ़ा Part - 1 Part - 2 और जो हमारा आज का वीडियो है Part - 3, इन पूरे पार्ट में क्या करना होगा, आपको सारी चीज़ को मुंहजबानी याद करना पड़ेगा, ठीक है। और इसके बावजूद कुछ और महत्वपूर्ण यहाँ वर्ब्स दिए गए हैं, उनको भी क्या करना पड़ेगा, हम लोगों को स्मरण करना पड़ेगा। बिना स्मरण किए जो है क्लियर कभी नहीं होगा, इस बात को भी ख्याल करना है। आ, आप देख सकते हैं यहाँ बहुत सारे वर्ब्स हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारे हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं और कौन कौन कितने सारे ये सब वर्ब आपके हैं, ये सब वर्ब है, सारे वर्ब इंपॉर्टेंट हैं। आप किसी भी बुक की सहायता से अगर उसमें दिया होगा वर्ब फॉर्म टॉपिक्स, तो उसको जितना जल्दी हो सके आप उसको जल्दी पढ़िए, ताकि वर्ब से कोई भी समस्या आपको न रहे और आपकी पढ़ाई जो है अच्छे से होती रहे। और आप सभी से मैं कहना चाहूँगा कि अगर आपको कहीं भी इस वीडियो में आपको दिक्कत लगे तो आप हमारे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपनी बात को रख सकते हैं और मैं पूरी प्रयास करूंगा आपके हर प्रश्नों का जवाब देना इस वीडियो के कमेंट बॉक्स के माध्यम से। और अंत में मैं कहना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो हमारे इस वीडियो को लाइक एवं सब्सक्राइब जरूर करें और हो सके तो इसे अधिक से अधिक शेयर भी कीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद and have a nice day.